हेलो, मैं हूं विकास और मैं हूं फिर से आपके साथ Jaago Bharat भागो में। आज का जो टॉपिक है वो आपको हेल्प करेगा डिसाइड करने में कि रनिंग बेटर है या फिर cycling बेटर है weight loss के लिए या फ़िटनेस के लिए। मैं शुरू से रनर रहा हूँ तो मैं हरदम रनिंग के रनिंग को लेके काफ़ी बायस्ड रहता हूँ, लेकिन आ, मैं cycling भी करता हूँ और दूसरा साइंस में भी रुचि रखता हूँ, जैसे कि आप जानते हैं। तो मैं अनबायस्ड आपको ओपिनियन दूंगा, मुझे जितना पता है और जितना मैंने रिसर्च किया है। पहली बात ये समझ लीजिए, चाहे आप वॉक करिए, रन करिए या साइकिल करिए, कुछ भी करिए, अगर आप एक्टिव हैं that's a good start, so good job. अगर आपने इसमें से कुछ भी शुरू किया है और आप उसको कंटिन्यू कर रहे हैं तो इट्स अ ग्रेट जॉब, ठीक है। आप रोड पे देखोगे तो आपको चिल करते हुए बहुत लोग मिल जाएंगे, सुट्टा मारते हुए भी लोग बहुत मिल जाएंगे, रिक्शे में बैठ के जाते हुए लोग भी बहुत मिल जाएंगे, लेकिन आपकी तरह, मेरी तरह दौड़ते हुए, रन करते हुए और वॉक करके जाते हुए लोग कम मिलेंगे। तो आप माइनॉरिटी में हैं और आप खुश रहिए कि माइनॉरिटी में हैं। माइनॉरिटी में होना is a good thing, right? You are one of the less people, right? You will always see as you start to do something regularly, you see आप माइनॉरिटी में आ जाते हैं क्योंकि आपके जैसे लोग नहीं कर रहे हैं वो चीज़ें, करेक्ट? कोई भी अच्छी चीज़। सो रनिंग, cycling या वॉकिंग, ये तीनों अच्छी चीज़ें हैं। कुछ भी आप कर रहे हैं तो that's a good thing. Now ये डिस्कस करते हैं कि किससे ज़्यादा कैलोरीज बर्न होती हैं, क्या आपके लिए बेटर है और क्या आपके लिए सेफ़ है। सी, काफ़ी फैक्टर्स होते हैं ये डिसाइड करने में कि आप अगर कोई भी एक्टिविटी कर रहे हैं रनिंग या cycling की, तो उससे आपको कितनी कैलोरीज बर्न होती हैं। दैट इज़, आप पहाड़ी पे चला रहे हैं, डाउन स्लोप पे चला रहे हैं, आपका वेट कितना है, आपका, आपका बेसल मेटाबॉलिक रेट कितना है, मेटाबॉलिज्म आपका कितना है, किस स्पीड से आप साइकिल चला रहे हैं या दौड़ रहे हैं या फिर वॉक कर रहे हैं, या फिर आपका वेट कितना है। इन सब की जो वेरिएबिलिटी होती है ये डिसाइड करती है कि आप कितना कैलोरीज बर्न करेंगे। तो इसका कोई भी रूल नहीं है कि आप जितना कैलोरीज बर्न करते हैं एक एक्टिविटी करके उतना ही दूसरा आदमी भी करेगा, लेकिन इन सारे वेरिएबल्स को मद्देनज़र रखते हुए हम डेफिनेटली डिसाइड कर सकते हैं कि आपके लिए कौन सी एक्टिविटी बेटर होगी। रूल ऑफ थंब ये होता है कि और सारे वेरिएबल्स अगर सही हों तो अगर आप सब मैक्सिमल एफर्ट की एक्टिविटी कर रहे हो, मतलब आप फुल आउट नहीं जा रहे हो, उससे थोड़ा कम इंटेंसिटी पे अगर आप मान लो एक घंटे के लिए रनिंग कर रहे हो, तो उससे जो कैलोरीज बर्न होती हैं वो एक घंटे के लिए अगर उतने ही ऑलमोस्ट एफर्ट पे आप cycling करोगे वो थोड़ी उससे ज़्यादा होती है, मतलब 20 से 30% ज़्यादा आप कैलोरीज बर्न करोगे अगर आपने एक घंटे रनिंग की वर्सेस एक घंटे cycling.
इसको दूसरे तरीके से समझते हैं। अगर आप एक घंटे रनिंग कर रहे हो और एक घंटे रनिंग में आप करीब बारह किलोमीटर मान लीजिए बारह किलोमीटर आप डिस्टेंस कवर कर रहे हैं, जो कि काफ़ी अच्छा डिस्टेंस होगा। और अगर आप एक घंटे साइकिल करते हैं तो आप अप्रॉक्सीमेटली ट्वेंटी सिक्स से थर्टी किलोमीटर्स के आसपास कवर करेंगे। तो डिस्टेंस जो कवर होगा उसी ड्यूरेशन में दो से ढाई गुना ज़्यादा कवर होता है cycling में कंपेयर टू रनिंग। लेकिन अगर आप सक्सेस मेट्रिक या फिर मेट्रिक आपका जो मेजरमेंट का है, अगर आप वो ड्यूरेशन रखें तो सेम ड्यूरेशन में cycling में आप करीब तीस एक परसेंट कम एनर्जी आप बर्न करेंगे कंपेयर टू रनिंग। लेकिन अगर आप एब्सोल्यूट बिगिनर हैं तो अगर आपने एब्सोल्यूट बिगिनर की तरह शुरू में ही आपने रनिंग शुरू की तो रनिंग जो है because it's an impact exercise आपके फीट पे, आपके शिन, आपके काफ्स और आपके नी पे काफ़ी लोड डालती है in addition to hamstring and quadriceps. उससे क्या होगा कि आपकी ये जो मसल्स हैं इनको स्ट्रेंथन होने में टाइम लग सकता है और अगर आपने इनिशियली ज़्यादा तेज़ अगर वर्कआउट रनिंग का शुरू किया तो उससे क्या होगा कि आपको इंजरी हो सकती है। लेकिन अगर आप cycling से शुरुआत करते हैं, अगर आप बिगिनर हैं, तो क्या होगा, cycling में पहली बात तो एफर्ट कम लगता है। अगर आपको साइकिल चलाना है, आप देखोगे साइकिल चलाने में इतना एफर्ट नहीं लगता जितना आपको लगेगा रन करने में लगता है। और दूसरी चीज़ ये है कि जो आपकी छोटी मसल्स हैं बॉडी में, स्पेशली लोअर एक्सट्रीमिटीज़ में, उस पर इतना इम्पैक्ट नहीं होता है, स्पेसिफिकली आपके फीट पे या आपके काफ्स पे, शिन पे या फिर नी पे। जबकि जो इम्पैक्ट होता है वो आपके क्वाड्रिसेप्स और हैमस्ट्रिंग्स जो बिग मसल ग्रुप्स हैं उन पे ज़्यादा इम्पैक्ट होता है। और जैसे जैसे आप साइकिल करते जाएंगे आपके हैमस्ट्रिंग और क्वाड्रिसेप्स मजबूत होते जाते हैं। तो मैं पर्सनली ये सजेस्ट करता हूँ कि मान लो आपको रनिंग पिकअप करना है, आपका वेट अगर थोड़ा ज़्यादा है, अगर आप बिगिनर हैं और आपको लगता है रनिंग शुरू करने में आपको ज़्यादा एक्स और पेन्स होते हैं, तो पहले आप वॉक से शुरू करिए, रनिंग पे मत जाइए, वॉक करिए, ब्रिस्क वॉक करिए। उसके बाद आप cycling पे ग्रेजुएट करिए, ठीक है। कुछ दिन आप साइकिल करिए, या फिर आप ऐसा कर सकते हैं कि दो दिन आपने साइकिल किया और एक दिन थोड़ा डिस्टेंस, मतलब बीस एक मिनट के लिए आप रनिंग पे चले गए। और रनिंग भी आप कर रहे हैं तो रेगुलरली मत करिए बीस मिनट, आपने एक मिनट की रनिंग की, दो से तीन मिनट का वॉक किया एटसेट्रा, ऐसे करके पाँच छः रिपीट्स आप कर सकते हैं। जब आप cycling करते करते जब आपकी क्वाड्रिसेप्स और हैमस्ट्रिंग मसल्स आपकी स्ट्रॉन्ग हो जाएंगी, तब जब आप धीरे धीरे आप फिर रनिंग पिकअप करना शुरू करेंगे तो आपकी बॉडी पे जो लोड पड़ेगा, जो और जो मसल्स हैं उन पे जो लोड पड़ेगा वो थोड़ा कम होगा, टेंडन्स पे जो लोड होगा वो थोड़ा कम हो सकता है और उसकी वजह से आपकी इंजरी के भी चांसेस लेस होंगे। बट आपको ये मैं बताऊंगा कि आप जब ग्रेजुएट कर रहे हैं रनिंग में, because it's a high impact exercise, आपकी बॉडी का दो से ढाई गुना वेट हर फुट पे पड़ता है जब आप रन करते हो, depending on the speed of it. I would suggest कि आप प्रोग्रेसिवली uh, जो है अपना रनिंग का चाहे माइलेज हो या फिर इंटेंसिटी उसको बढ़ाइए और सडनली मत बढ़ाइए। Cycling, वॉकिंग और रनिंग तीनों को मिक्स करके जो है आप ग्रेजुएट करिए। Cycling का भी अपना अलग फ़न है और आप जब Cycling शुरू करते हैं तो मेरे हिसाब से अगर आप रोड बाइक पे शुरू करेंगे थोड़ा मुश्किल आपको हो सकती है। अगर आप एब्सोल्यूट बिगिनर हैं तो आप ट्राई करिए कि आप एम टी बी पे पिकअप करिए या फिर हाइब्रिड बाइक ले सकते हैं, बट रोड बाइक मत शुरू करिए क्योंकि रोड बाइक इतना कंफर्टेबल नहीं होती है चलाने में और ऑल्सो थोड़ा वो फास्ट चलती है तो कंट्रोल करने में भी प्रॉब्लम हो सकती है। और रोड बाइक्स थोड़ी कंपेरेटिवली इतनी रोबस्ट नहीं होती हैं जितना कि एक एम टी बी होती है और उसका टायर का सरफेस पतला होता है एट्सेट्रा, तो आपको आम, आपके लड़ने के चांसेस या फिर गिरने के चांसेस ज़्यादा हो सकते हैं। तो I would suggest कि अगर इस सीक्वेंस में आप एक्टिविटीज़ शुरू करते हैं तो आप Cycling भी इंजॉय करेंगे और ग्रेजुअली आप रनिंग इंजॉय करेंगे और इंजरी फ्री भी रहेंगे। आज के लिए इतना ही, मैं मिलूँगा आपको फिर से। Good bye.